आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा क्वेश्चन है स्टेट ट्रू या falseFriction प्रोड्यूसेस sound. क्या ये बात ट्रू है? ये बात फॉल्स है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर तो मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ, FRICTION sound प्रोड्यूस नहीं करता। यस, ये ज़रूरी है, FRICTION के अंदर एनर्जी के लॉसेस होते हैं, ध्यान रखना। जब FRICTION होता है तो एनर्जी लॉस होता ही है, लेकिन किस फॉर्म में ये एनर्जी लॉस होता है? हीट के फॉर्म में, ना कि sound के फॉर्म में। ठीक है, FRICTION के लिए अगर दो सरफेसेस हैं जिनके पास आपस में FRICTION है, तो जब ये एक दूसरे के ऊपर से रब करते हैं तो यहाँ पे हीट जनरेट होती है इनकी कांस्टेंट रबिंग से, और ये हीट एनर्जी ही एनर्जी लॉस का कारण होता है। तो ये बात समझनी है कि FRICTION प्रोड्यूसेस sound, ये बात गलत है। FRICTION से sound नहीं निकलता, FRICTION से हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। ठीक है, और ये हीट एनर्जी कई सारे केसेस में डिजायरेबल नहीं भी होती, क्योंकि एग्जाम्पल के लिए अगर मेरे पास मशीन्स हैं तो मशीन्स में FRICTION तो होगा ही, और उन FRICTION के कारण ही हीट प्रोड्यूस होती है अगर आप उनको ज़्यादा देर चलाओ, और इस हीटिंग से उन मशीन के कुछ पार्ट्स हो सकता है मेल्ट हो जाएं या ख़राब हो जाएं, राइट। तो हम नहीं चाहते। और साथ में मशीन्स को चलने के लिए लगती है आपकी इलेक्ट्रिसिटी, और उसका कुछ एनर्जी हीट की तरह वेस्ट हो रहा है तो आपकी एनर्जी कंजम्पशन भी बढ़ जाती है। तो हम इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ चुके हैं। आई होप क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।